हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है एक बार हमारे YouTube channel Pooja fashion boutique पे। दोस्तों आज हम आपको सूट के मुड्ढे के बारे में बताने वाले हैं कि अगर बाई चांस बाजू के मुड्ढे से आपका ये कमीज का जो मुड्ढा है ज़्यादा cut jaaye तो इसे आप किस तरह से ठीक करेंगे। ये हमारे सूट का मुड्ढा बिल्कुल परफेक्ट कटा हुआ है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए हमने एक तरफ की बाजू इसमें चढ़ा भी दिया है, तो इसमें हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना कहीं झोल है, बिल्कुल दोनों तरफ से फिट बैठा हुआ है। ये देखिए कहीं पे भी झोल नहीं है। तो ये एक बाजू हमने अभी इसलिए नहीं चढ़ाई है कि हम थोड़ी सी ये इंफॉर्मेशन देना चाहते थे कि अगर कमीज़ का मुड्ढा लूज हो जाए, गलती से cut jaaye एक आध इंच फालतू, तो उसे आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं, तो इसी के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। ये देखिए मुड्ढा हमारा बिल्कुल बराबर है, छोटा भी नहीं है ना बड़ा है, क्योंकि हम एक तरफ की बाजू हम चढ़ा चुके हैं, अब ये दूसरे तरफ की चढ़ानी है। तो हम पहले चेस्ट से कम से कम एक इंच लूज करेंगे, उसके बाद में आपको दिखाते हैं कि इसमें हम कमीज में किस तरह से हम मुड्ढा चढ़ाएंगे। तो ये देखिए एक इंच ये हट के सिलाई लगी हुई है। हम जो अपर चेस्ट के लिए सिलाई लगाते हैं तो वो हमारे इतना हट के लगी हुई है। तो इसे हम खोलेंगे सिलाई को, उसके बाद में आपको बताएंगे किस तरह से ठीक करें। तो ये देखिए हम सिलाई पहले इसकी खोल देते हैं। तो ये देखिए हमने सिलाई यहाँ से इतनी खोल दी है। तो देखिए अब हमें करना क्या, ये हमने मुड्ढा लूज कर दिया है। अब इसे हमें किस तरह से चढ़ाना है, हम एक बार आपको नाप के दिखा देते हैं कि कितना हमारा मुड्ढा बड़ा हुआ है। ये देखिए एक इंच हमारा मुड्ढा बढ़ चुका है, ठीक है, कम से कम एक इंच बाजू के मुड्ढे से कमीज का मुड्ढा बड़ा है। तो इसे हम किस तरह से ठीक करेंगे, क्योंकि अगर कमीज आपकी फिटिंग ठीक है चेस्ट से तो आप यहाँ से भी नहीं दबा सकते और कंधी से ज़्यादा दबाते हैं तो दोस्तों ये कंधी में क्या होगा कि यहाँ से ये कंधी उठ जाएगी गले के पास से, तो ये भी नहीं कर सकते। और कमीज को अगर यहाँ से छोटा करते हैं तो उसकी लंबाई छोटी हो जाएगी, प्लस गला भी छोटा हो जाएगा। तो ये चीज़ ना करते हुए आप क्या करें, इसमें देखो कमीज को पहले हम उल्टा कर लेते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, हम यहाँ पे फ्रंट की तरफ ये जो जैसे हम ब्लाउज में प्लेट डालते हैं, यहाँ पे कमीज में भी प्लेट डलती है, तो एक यहाँ पे हमें इस तरह से निशान लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से। अभी हम सिलाई आपको लगा के दिखा देते हैं। ये दोस्तों ये नहीं है कि प्लेट्स डालने से सूट हमारा ख़राब हो जाएगा, बल्कि रेडीमेड सूटों में देखना कई बार इसमें सूटों में ये प्लेट्स लग के आती हैं, इससे क्या होता है फिटिंग और अच्छी आती है ये प्लेट डालने से।
ना आपको मुड्ढे की तरफ से यहाँ जो तीरा होता है यहाँ से भी नहीं आपको दबाना पड़ेगा और ना ये चेस्ट के पास से दबाना पड़ेगा। तो ये देखिए अब हम आपको बाजू इसी में चढ़ा के दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने ये प्लेट से डाल लिया है। ये जो हमारी armhole में प्लेट डलती है तो ये हमने प्लेट डाला है, तो इससे हमारा मुड्ढा एकदम फिट आ जाएगा, बिल्कुल भी बड़ा नहीं होगा। एक इंच तक अगर आपका मुड्ढा बड़ा हो जाता है तो आप इस तरह से कर सकते हैं, कोई इससे दिक्कत नहीं होगी, कस्टमर को भी फिटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी इससे। ये देखिए मुड्ढा इसका बिल्कुल परफेक्ट आ चुका है। एक इंच मुड्ढा बड़ा था जो हमने चेस्ट के पास से सिलाई खोल के बढ़ाया था मुड्ढा, तो वो यहाँ से हमने कवर कर लिया है। क्योंकि अगर सूट आपका फिटिंग होगा तो यहाँ से भी आप नई सिलाई लगा के दबा सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि अगर यहाँ से सिलाई लगा के टाइट करते हैं तो दोस्तों चेस्ट, अपर चेस्ट से ये सूट टाइट हो जाएगा। और अगर यहाँ से कंधी से भी दबाते हैं तो कंधी से भी फिर क्या होगा कि ये जो आगे का गला है तो वो उठने लगेगा अगर यहाँ पे ज़्यादा दबा देंगे। तो ये आप इस तरह से प्लेट डाल के मुड्ढा इसका कम कर सकते हैं और इससे कोई खास करके कस्टमर को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इससे, बल्कि जो चेस्ट के पास में फिटिंग और अच्छी आएगी। ब्लाउज में हम प्लेट डालते हैं तो उसी तरह से ये प्लेट डालना होता है और इससे हमारा सूट बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ये देखिए बाजू हम इसमें चढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आनी। ये देखिए कहीं से झोल भी नहीं पड़ा इसमें और एकदम फिनिशिंग से बाजू चढ़ी है। ये देखिए हमने प्लेट डाल रखा है और ये इसमें कहीं पे भी झोल नहीं आया हुआ, ना फ्रंट में और ना ही ये बैक में। बिल्कुल प्रॉपर जैसे बाजू हम चढ़ाते हैं उसी तरह से चढ़ गई है बाजू। ये देखिए हम एक तरफ आपको दिखा देते हैं कि ये प्लेट हमने डाला है यहाँ पे और एक तरफ हमारे में प्लेट नहीं है। तो ये अगर आपका मुड्ढा बड़ा हो जाता है तो आप इसी तरह से मुड्ढे को आप छोटा कर सकते हैं। अब दोस्तों ये हमें क्या करना है, बाजू दोबारा से फिर खोलना पड़ेगा और खोल के जिस तरह से हमने ये चढ़ाया है तो उसी तरह से हमें दोबारा से बाजू चढ़ाना है। ये प्लेट की सिलाई हम खोल देंगे और जो अपर चेस्ट की सिलाई हमने लूज की थी तो वो हमें फिटिंग करके फिर दोबारा से चढ़ा देना है। तो ये दोस्तों हमने बाजू दोबारा से फिर खोल लिया है। ये देखिए जो हमने प्लेट यहाँ डाला था तो ये हमने प्लेट की भी सिलाई खोल दिया है और ये अब हम मुड्ढे को चढ़ा देंगे आराम से, क्योंकि हमारा ये जो चेस्ट में यहाँ पे हमने अपर चेस्ट के पास से सिलाई थोड़ी सी खोली थी और चेस्ट को लूज किया था, क्योंकि हमें सिर्फ आपको ये बताना था कि तो इस तरह से हम बताने के लिए आपको कि अगर ये गलती से मुड्ढा बड़ा cut jaaye तो उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो ये अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हम जो नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये तरीका कैसा लगा। तो अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नया लेके, तब तक के लिए thank you for watching.